मेडिकल एड फॉरम कंगन ने तीसरे सालाना दिन की तक्रीबात का एहतिमाम आई सब्जलक कंगन में किया जिस दोरान मुकामी लोगों के इलावा मज़कुरा एंजियो से वाबस्ता अफराद ने भी तक्रीब में शेर्कत की इस मौके पर अतरोट कश्मीर के चेर्मेन और जनरल सेकरेटरी भी मौजूद थे उन्होंने तक्रीब के दोरां कहा कि अतरोट और मेडिकल एड फॉरम एंजियोस ने मुश्तर का तोर पर फ्रांट लाइन पर काम किया है जिसमें COVID-19 मतासरीन गुर्दों की बिमारियों में मुबतला अफराद जईफूं के इलावा पसमांदा लोगों की मुक्तलिफ खिदमात पेश की तकरीब में मज़िद कहा गया कि मिडिकल एड फॉरम ने कांगन के मुक्तलिफ इलाके भी शामिल हैं कि मरीजों को अक्सिजन कॉंसेंट्रेटर्स फराहिम किये हैं उन्होंने कहा कि वो लोगों को एमुलेनस खिदमात भी फराहिम कर रहे हैं जिनको जुरूरत होती है इन्हें हस्पतालों में मुंतकिल किया जाता है जिसमें मिडिकल एड फॉरम ने आज एक एमुलेनस भी डोनेड की मेडिकल एड फॉरम सब डिवजन कंगन के तमाम इलाकों में ग्राउंड जिरो पर गैर मामूली सर्विस कर रहा है ताकि इन्सानी हमदर्दी के साथ अवाम को बहुत ज्यादा मतलूबा रिलिफ फराहिम किया जा सके पेशे ग्लैशर टाइमर्स की ये रिपोर्ट कि मुवार्य हकाल पर पोईजब मेहनत कर पालन डेडिकेशन होग इश्तियात अहमद नजाब ये मिलाए भी रूह रवां एस जी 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 अलानी सर्मार के डाइश सर आज यहां पर जो मिडिकल एड फारम की जो थर्ड एनुवल डे इन उन्हें मनाया है यहां पर तो इस हवाले साब बताईए जी ये मेडिकल एड फारम जो है हमारे साथ क्लाबरेशन में रहती है और हम इनके मेशकूर हैं कि इन्हों दिए पहले ये काम यहां पर शुरू किया हैं और उनके साथ हम लगातार जुड़े हुए हैं और आज जो इनोंने अम्बलन्स की इनागरेशन की इसकी बहुत ज़्यादा जरूरत थी क्योंकि ये रिमोट एरिया में माना जाता है और जो रसाई होती हैं पेशिंट्स की हस्पतालों तक इसकी बहुत जरूरत थी हम इनके मश्कूर हैं कि इनोंने यहां पर ऐसा इंतजाम रखा हैं पेशिंट्स के लिए वो भी फ्री कि वो इन लोगों को हस्पताल तक पहुंचाते हैं मेडिकल एड फॉर्म एक अपनी खुद की अकाई हैं और माशाला बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और माशाला अच्छा जजबा रखे हुए हैं इनके साथ हैं जब भी इनको अला का पताल का का फजल وकर मैं जैस के हमारा मनशूर और दुस्तूर है कौरान ओर रसुलि-पाक संहीं जैसकि रसुलि-पाक स्लींने फर Χायरूं नास मेशन fellow नास वहां जो दोस्नें के काम आए just Richardsह किया और में देखा जाये गए इस शार में और इस भी में इस में सारा क अशारत है कि लोगों के बलाई के क्लिए क्लिए क्या करना चाहिए विसको रुसलिपाक सिल्बी राजिया है। उपने बहुत अच्छा सवाल किया है, कि मदद के लिए जो जिस मदद के लिए आएगा, अगर कोई भी चाहता है वहाँ चाहना क्या है तो आना ही जरूरीया है नहीं मेहनद कि इस एम्डिलनस को लाए हमें एकहीं एम्डिलनस नहीं होनी चाही है मेरे खैल से इसे ओर ए Infinite होनी चाहिए जहांकि यहांकि हमने मैंने ओपर और डायलिसिस का हो माला वो आगे आके इनसानों की मदद करें और मौताजों की मदद करें थांक्यू हम से बात करने के लिए आज हम राहतर कंप्लेक्स कांगर में मेडिकल एड फोरम का सद्ट तीन साला तक्रीब मना रहे हैं जिसमें हमने अफ्टरूट के चेर्मेन जानल सेक्टर को मुद कियाता है मैं इनकी तही दिल से शुक्रिया अजा करता हूं हमारी मेडिकल एड फोरम का एक मकसद खासकर ये मकसद है कि हम जो भी गरीब और गुर्बा लोग है खासकर जो बिलव पोर्टिय लाइन है उनको हम फ्री इंविस्टिकेशन यहां हम करते हैं और बाग के लोगो हम इस मेडिकल एड फोरम का मकसद जो भी है ये खाली हमारा मकसद ये है कि गरीब और गुर्बातों को हम इसे माउनत करें अच्छा चोड़कि दुन्या में एक वबाई बेमारी फेली हुई थी इसमें हमने तमाम जिन लोगों को जुरूस बंदों को हमने आक्सिजिन कंसि पर हमने वक्तन उनको महया कर रखे हैं और आज भी जिसको जिसको भी आज भी एक्सिजिन कंसेंटरेटर की जुरूस पर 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 प्रवाड करते हैं अब हम तमाम अवाम से खासकर वसंद से सुनमले तब तब तमाम से गुजारिश करते हैं कि हमारे मेडिकल एड फोरम की ए इंबलन्स है इसका एक टॉल फिर नंबर है जो इस पर डिस्पिले हुआ है वो इससे इस पर राइप्टा करेंगे और 24 गंटे हमारे एंबलन्स सर्विस हमारे लोगों के लिए यहां महिया रहेगे वसंद से सुनमले तक बेच चास के